आज हम लोग बनाएंगे masala anda fry, वो भी बहुत सिंपल तरीके से और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ। आप इसको roti, paratha और चाहे तो राइस और दाल के साथ एज अ साइड डिश भी खा सकते हैं। बस अंडा अगर बॉयल है तो 10 मिनट लगेगा इसको बनाने में। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमने छः बॉइल्ड अंडा लिया है, जिसको हम मिडिल से कट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे सारे अंडे को मिडिल से कट कर लिया है। तो चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। एक पैन ले लिया है मैंने और दे रहे हैं वन टेबल स्पून ऑयल। गरम कर लेंगे ऑयल को अच्छे से। देंगे one four teaspoon salt, one four teaspoon red chilli powder, one four teaspoon हल्दी पाउडर। फिर हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। उसके बाद हम अंडे को फ्राई करने के लिए उल्टा करके डाल देंगे। उल्टा करके डालने से क्या होगा, अंडे अच्छे से सेट हो जाएगा। दो मिनट बाद पलट देंगे इसको और दूसरे साइड को भी देर से दो मिनट के लिए हम फ्राई कर लेंगे। देखिए दूसरा साइड भी अच्छे से हो गया है तो हम इसको पैन से निकाल लेंगे। ये पूरा प्रोसेस हम फ्लेम को लो मीडियम में रख के किया है। उसी पैन को हम यूज़ करेंगे और डाल देंगे five to six tablespoon oil. फिर ऑयल को गर्म होने के बाद दे रहे हैं वन टीस्पून जीरा। थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। फिर डाल देंगे तीन लार्ज साइज स्लाइस्ड अनियन। अच्छे से फ्राई कर लेंगे प्याज को। इस रेसिपी में अनियन थोड़ा ज़्यादा लगता है, नहीं तो ये खाने में वो मसाला फ्राई वाला मज़ा नहीं आएगा। प्याज अच्छे से फ्राई होके गोल्डन कलर हो गया है तो दे रहे हैं सॉल्ट टू टेस्ट, थोड़ा सा हल्दी powder, half teaspoon red chilli powder और हाफ टी स्पून धनिया पाउडर। मिला लेंगे। ये रेसिपी बहुत ही झटपट बन जाते हैं और बहुत लोग हैं जो सिंपल बॉइल्ड अंडा खाना बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं, तो उनके लिए भी आप ये झटपट बना के दे सकते हैं। देंगे वन फोर्थ कप पानी और इसको दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम में थोड़ा सा भून लेंगे। दो से तीन मिनट बाद देखिए मसाला पूरा ऑयल छोड़ने लगा है तो हम यहाँ पे अंडे को दे देंगे। ज़्यादा कुछ इसको मिक्स नहीं करना है, बस हल्के हाथों इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और एक छोटा सा चम्मच से ऐसे प्याज को अंडे के ऊपर दे देंगे। ज़्यादा मिक्स करने से हो सकता है कि येलो पोर्शन निकल जाए, इसीलिए बस ऐसे ही करना है। कुछ ग्रीन चिलीज को स्लीट करके यहाँ पे दे देंगे। बस ये रेडी हो गया है तो हम इसको सर्व कर लेंगे। एक सर्विंग प्लेट में थोड़ा सा इसको सजा लेते हैं। अगर मेरी ये रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा और प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए सभी लोगों को बहुत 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 धन्यवाद।